आज का वीडियो होने वाला है hair Transformation के ऊपर। सो, आप लेफ़्ट हैंड साइड में देख सकते हैं कि मेरे बाल कितने ज़्यादा डैमेज लुक दे रहे हैं, बट आप राइट हैंड साइड में देखिए कि मेरे बाल कितने ज़्यादा स्मूथ लग रहे हैं, बहुत अच्छा लुक दे रहे हैं। तो वीडियो कम्प्लीटली देखिएगा।
हेलो एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel Shatakshi Baghel. So फिर से मैं आपके लिए एक hair related video लेके आ चुकी हूँ। सो इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ, अगर आपके भी बाल बहुत ही ज़्यादा डल, ड्राई और डैमेज लुक दे रहे हैं तो आप अपने बालों को किस तरीके से सिल्की, शाइनी और स्मूथ कर सकते हैं और एक ही दिन पे या सिंगल डे पे आप अपने बालों को किस तरीके से सिल्की, शाइनी, स्मूथ कर सकते हैं। आप मेरे बालों को देख सकते हैं कितने ज़्यादा स्मूथ, सिल्की, शाइनी लग रहे हैं। अगर आपको भी ये जानना है कि आप किस तरीके से एक ही दिन में इसे अचीव कर सकते हैं तो प्लीज़ वीडियो कम्प्लीटली देखिएगा, क्योंकि अभी बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं। अभी नवरात्रि हो गया, करवा चौथ हो गया, दशहरा, दिवाली, बहुत सारे फंक्शन है। तो आप इस तरीके से अपने बालों को बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे मैं hair related videos अपलोड करते रहती हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started.
तो जो फर्स्ट स्टेप है वो है कॉम्बिंग। सो आप देख सकते हैं कि मेरे हेयर बहुत ही ज़्यादा फ्रीजी लग रहे हैं, डल, ड्राई और डैमेज लुक दे रहे हैं। तो पहले आप अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लीजिए, सारे टैंगल्स को अच्छे से रिमूव कर लीजिए। मेक श्योर कि आप अपने बालों के साथ बिल्कुल भी हार्श नहीं हो और आप अपने हेयर एंड से ही कॉम्ब करना स्टार्ट करिए। इससे आपके टैंगल्स ईजिली रिमूव होंगे और आपके hair fall भी नहीं होंगे और आपके हेयर ब्रेकेज काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएँगे। तो मैं यहाँ पे अच्छे से अपने हेयर को कॉम्ब कर लेती हूँ। उसके बाद हम बढ़ेंगे अपने सेकंड स्टेप की ओर। सो उससे पहले आप अपने बालों का इस तरीके से पार्टीशन कर लीजिए। इससे जो हमारा सेकंड स्टेप है वो है ऑयलिंग, वो काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाएगा। सो आपको उसके बाद करना है अच्छे से ऑयलिंग। आप कोई से भी अपना फेवरेट ऑयल ले सकते हैं, उससे आप अपने बालों पे अच्छे से ऑयलिंग कर लीजिए। मसाज करते हुए अच्छे से स्कैल्प पे लगाइए। आप अपने हेयर एंड्स पे भी अच्छे से अप्लाई करिएगा। और मैं आपको बताना भूल गई कि अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा टैंगल होते हैं तो आप कोई सा भी सीरम ले सकते हैं, उसको आप अप्लाई करिए, उससे आपके टैंगल्स ईजिली रिमूव हो जाएँगे। या फिर आप थोड़ा सा ऑयल भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने अपने हेयर पे अच्छे से ऑयलिंग कर ली है। इसके बाद मैं अपने हेयर का बन बना दूँगी। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों हेयर पे कितना डिफरेंस लग रहा है, ऑयल्ड हेयर पे और नॉन ऑयल्ड हेयर पे। सो आपको उसके बाद अच्छे से अपने फिंगर टिप्स की हेल्प से जेंटली अपने स्कैल्प पे मसाज करना है। उसके बाद आप अपने हेयर को सिक्योर कर लीजिए। इस ऑयल को आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं या फिर आप एक दो घंटा नहाने से पहले भी अप्लाई करके रख सकते हैं। तो मिलते हैं दो घंटे के बाद।
सो, यहाँ पे दो घंटे कंप्लीट होते हैं। सो, अब मैं अपने हेयर के करने वाली हूँ कॉम्बिंग। सो आपको भी ऑयलिंग के बाद तुरंत कॉम्ब नहीं करना है अपने हेयर को, आपको भी उसे एक दो घंटे के बाद कॉम्ब करना चाहिए, या फिर अगर आप ओवरनाइट रख रहे हैं तो आपको नेक्स्ट मॉर्निंग अपने हेयर को कॉम्ब करना चाहिए। इससे जो आपके हेयर फॉल है ना वो काफ़ी कम होंगे। कई लोगों के मुझे कमेंट आते हैं कि दी ऑयलिंग के बाद हमारे हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं। इसका रीज़न है कि आप ऑयलिंग के बाद ही तुरंत कॉम्ब कर लेते हैं, जिससे कि जो हमारे हेयर रूट रहते हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं, उससे आपको हेयर फॉल होता है। सो मैंने अपने हेयर से टैंगल्स अच्छे से रिमूव कर लिए। उसके बाद बढ़ते हैं अपने थर्ड स्टेप की ओर, जो कि है हेयर वॉश। सो आप अपने बालों को अच्छे से पहले वेट कर लीजिए, उसके बाद हम अपना हेयर वॉश करेंगे। सो आप कोई सा भी अपना फेवरेट शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप पैराबिन सल्फेट फ्री शैम्पू ही यूज़ करिए, वो काफ़ी बेस्ट होगा आपके हेयर के लिए। या फिर आप बेबी शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे एक मग पे थोड़ा सा मैंने वाटर ले लिया, उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ जॉनसन बेबी का शैम्पू। ये पैराबिन सल्फेट फ्री है और ये काफ़ी ज़्यादा माइल्ड शैम्पू है, ये आपके हेयर को अच्छे से वॉश कर देता है। बट अगर आपके लॉन्ग हेयर है मेरे जैसे, तो मैं इस शैम्पू को सजेस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि इसकी अच्छी खासी क्वांटिटी लगती है आपको हेयर वॉश के टाइम। बहुत ही ज़्यादा शैम्पू लगेगा आपको अगर आपके लॉन्ग हेयर तो। अगर आपके शॉर्ट हेयर हैं तो आप इस शैम्पू को ट्राई कर सकते हैं। इसका बहुत ही ज़्यादा माइल्ड फ्रेगनेंस है और ये अच्छे से हेयर को वॉश कर देता है, ड्राई आउट भी नहीं करता है, तो आप ट्राई कर सकते हैं। और जब भी आप शैम्पू अप्लाई करते हैं ना, मेक श्योर कि आप उसे वाटर पे मिक्स कर लीजिए, उसके बाद ही आप अप्लाई करिए। अगर आप उसे डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो आपको डैंड्रफ की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, जिसके कारण आपको हेयर फॉल भी हो सकते हैं। सो मैं अच्छे से इसे अपने बालों में डाल लेती हूँ शैम्पू को जो मैंने डाइल्यूट किया था। उसके बाद मैं फिंगर टिप्स की हेल्प से जेंटली मसाज करते हुए मैं अपने हेयर को वॉश करूँगी। और आपको अपने हेयर को रब बिल्कुल भी नहीं करना है, इससे आपके हेयर ब्रेकेज हो सकते हैं और हेयर के ड्राई होने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल भी हो सकते हैं। तो जिस तरीके से मैं वॉश करूँ, आप भी इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए अपने हेयर को। उसके बाद आपको क्या करना है, एक्सेस जो शैम्पू था उसे इस तरीके से रिमूव कर लेना है। इससे काफ़ी ईजी हो जाता है, शैम्पू रिमूव हो जाता है आपके बालों से। उसके बाद मैं वाटर की हेल्प से इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी अपने बालों से। फिंगर टिप्स आप जेंटली मसाज करते रहिए अपने स्कैल्प को, जिससे कि जितने भी शैम्पू होंगे आपके स्कैल्प में वो अच्छे से रिमूव हो जाएंगे। सो मैं अपने बालों को अच्छे से मैं वॉश कर लूँगी। सो, आ, मुझे कमेंट ये भी आता है कि दी कौन सा शैम्पू बेस्ट है, क्या है, तो कोई भी आप paraben sulphate free shampoo use कर सकते हैं, वो काफ़ी अच्छा होता है। सो उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं, जो कि है हेयर मास्क। सो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ कर्ड। सो मैंने हेयर मास्क का काफ़ी सारा वीडियो अपलोड कर चुका है, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सो मैं यहाँ पे सिंपल कर्ड ही यूज़ कर रही हूँ। कर्ड एक कंडीशनर का काम करते हैं, जो कि आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा सिल्की, शाइनी, स्मूथ बना देता है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए। सो मैंने इसमें सिर्फ कर्ड ही लिया है। अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें एलोवेरा जेल ऐड कर सकते हैं या फिर कोई एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं, जिससे कि जो उसका थोड़ा स्मेल है वो ना आए। मैंने इसे अच्छे से अपने हेयर पे अप्लाई कर लिया है, हेयर लेंथ पे। उसके बाद मैं इसे थर्टी मिनट्स के लिए अपने बालों पे ऐसी रहने दूँगी। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा कंडीशनर का काम करता है। सो आप भी इसे अपने स्कैल्प पे भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपकी डैंड्रफ की जो प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी, इससे डैंड्रफ नहीं होते हैं। उसके बाद मैं सिर्फ सिंपल वाटर की हेल्प से अपने हेयर को अच्छे से वॉश कर लूँगी। आपको शैम्पू कंडीशनर यूज़ नहीं करना है। आप अच्छे से अपने बालों से जो कर्ड है, दही है, उसे अच्छे से रिमूव कर लीजिए। आप देख सकते हैं मेरे बाल अभी से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की और टैंगल फ्री लग रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे रिज़ल्ट है। सो आपको हाफ एन आवर के लिए ही बस इसे रखना, उसके बाद आप वॉश कर लीजिए। उसके बाद मैं इसका बन बना लूँगी और मैं नहाने के बाद आपसे मिलती हूँ। सो उसके बाद मैंने यहाँ पे टॉवल से अपने बालों को अच्छे से रैप कर लिया है। सो उसके बाद हम मिलते हैं मेरे बाल ड्राई होने के बाद। सो थर्टी मिनट्स के बाद मेरे बाल नाइन्टी परसेंट ड्राई हो चुके हैं, थोड़े से वेट हैं। सो अब हम अप्लाई करेंगे सीरम, Hair serum, जो कि हमारे हेयर लेंथ के लिए होता है। सो मैं पहले अपने हेयर का पार्टीशन कर लूँगी। आप देख सकते हो इसमें ज़्यादा टैंगल्स नहीं है, मुझे ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं हुआ अपने बालों को पार्टीशन करने पे। सो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लिवॉन का Hair serum. आप कोई सा भी अपना फेवरेट Hair serum अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास Hair serum नहीं है तो आप एलोवेरा जेल भी अप्लाई कर सकते हैं। आप थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले सकते हैं, उसे आप अपने हाथ में इस तरीके से रब कर लीजिए और अप्लाई कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे लिवॉन का Hair serum ट्राई कर रही हूँ और मैंने इसका पिंक बॉटल वाला मैंने ट्राई किया था, ये दूसरा मैंने परचेज़ किया, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सो मैं इसे अपने हेयर लेंथ पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी और इस तरीके से फिंगर टिप्स की हेल्प से इसे कॉम्ब करते रहूँगी, जिससे कि थोड़े टैंगल्स भी रिमूव हो जाए। उसके बाद मैं थोड़े देर के बाद आपसे मिलती हूँ जब मेरे हेयर कम्प्लीटली ड्राई हो जाएंगे, क्योंकि हम वेट हेयर पे कॉम्ब नहीं कर सकते हैं। सो थोड़े देर के बाद मेरे हेयर अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। सो अब हम अपने हेयर का करेंगे कॉम्बिंग। आप भी ड्राई हेयर पे ही कॉम्ब किया करिए, इससे टैंगल्स अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कॉम्ब कितना ईजिली ग्लाइड हो रहा है मेरे हेयर पे। मेरे हेयर कितने ज़्यादा स्मूथ लग रहे हैं, टैंगल फ्री लग रहे हैं। सो इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है, तो आप भी इसे ट्राई करिए ज़रूर और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। होप सो आपका ये जो फेस्टिवल सीज़न है वो बहुत ही अच्छा जाए और आपके जो हेयर है वो बहुत ही अच्छा लुक दे। और आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।
सो होप सो फ्रेंड ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास एक बेल आइकन है, उसे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। और आप मुझे मेरे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा आईडी Shatakshi Baghel. सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।